Hello everyone, welcome to Digi Classroom. मैं हूं हिना, आपकी Reasoning फैकल्टी। तो आज हम लेके आए हैं भाई dice Part-2. जैसे कि आप सबको पता है ssc का ये सेकंड चैप्टर है जिसका पार्ट 1 जो है मैं कंप्लीट करवा चुकी हूँ। आज हम पार्ट 2 पढ़ने वाले हैं। अगर किसी को dice नहीं आता है तो पहले आप पार्ट 1 देखें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या हमारे चैनल की प्लेलिस्ट ssc reasoning में मिल जाएगा, फिर ही पार्ट 2 पर आइएगा। और पार्ट 1 में जो हम बात करी थी वो था हमारा बेस dice. किसके बारे में बात करी थी? बेस dice के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं ओपन dice के बारे में, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हो। बेस dice क्या होती है? वो होती है आपकी फोल्डेड dice. जैसे कि 6 फेस होते हैं dice के, बट जो क्वेश्चन होते हैं वो 3 फेसेस दिखाए होते हैं, उन पे क्वेश्चन होता है। ओपन dice होती है कि 6 के 6 फेस आपको दिखाई दे रही हैं और उस पर कैसे क्वेश्चन बनता है, आज पूरा वीडियो उसके ऊपर है। और इसके बाद हमारा dice खत्म हो जाएगा, तो बिल्कुल dice में एक एक क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो, और ना हो तो उस क्वेश्चन को भी आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपका वहाँ पर डाउट क्लियर कर दूंगी, ठीक है। और अगर कोई नया है हमारे इस चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जितना आप सपोर्ट कर सकते हो उतना करिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करिएगा और कॉमेंट करिएगा कोई सजेशन हो या अगर आपको इस वीडियो में कुछ डाउट रह गया हो उसको क्लियर करना हो तो भी कमेंट कर सकते हो। और एक और बात, मैं अपने हर वीडियो के एंड में एक होमवर्क देती हूँ, तो होमवर्क ज़रूर करें। होमवर्क का आंसर आप मुझे लिख सकते हो, नहीं होता है तो वो भी लिख सकते हो। तो जो भी आप मुझे आंसर दोगे मैं वहाँ पर आपको बता दूंगी आप सही हो या गलत। नहीं तो जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आता है तो उसमें आपको सबसे पहले उस होमवर्क पे ही बात होती है कि क्या इसका आंसर है या कैसे करना था, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अब आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे रिवीजन से, ठीक है। अब रिवीजन करनी बहुत ज़रूरी है। अगर कोई चैप्टर हमारा चल रहा है और बहुत दिनों बाद उसका हम उसको पढ़ रहे हैं तो पहले स्टार्टिंग से रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको आज वाली बात समझ में आएगी। तो फटाफट 2-3 मिनट में हम पूरा रिवीजन कर लेते हैं। dice क्या होता है? dice होता है, आप लूडो खेलते हो, लूडो में नंबर्स लिखे होते हैं 1 2 3 4 5 6, वो होता है हमारा dice, जिसके होते हैं 6 फेस, ठीक है। टाइप ऑफ डाइसेस होते हैं, एक होता है हमारा बेस dice जिसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में बात करी है। तो प्लीज़ जो भी लोग नए आए हैं उनको ssc की प्रिपरेशन करना है और dice बिल्कुल नहीं आता है तो प्लीज़ पहले पार्ट 1 आप ज़रूर देखें, जिसमें बेस dice और कुछ बेसिक बातें कि dice होता क्या है, आगे जो भी बहुत अच्छे से समझाया गया है, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे ओपन dice की।
या आप इसको कह सकते हो base dice is folded dice, open dice is unfolded dice. Base dice के भी आगे दो टाइप होते हैं, एक होता है हमारा स्टैंडर्ड, एक होता है हमारा नॉन स्टैंडर्ड dice. इसमें बहुत अच्छे से डिफरेंस मैंने विद एग्जांपल आपको लास्ट वीडियो में, इसका पार्ट 1 के वीडियो में डिस्कस किया है, फिर भी मैं यहाँ पर बता दूं, फटाफट थोड़ा रिव्यू ले लेते हैं। स्टैंडर्ड dice होता है ऑपोजिट साइड्स का, अगर dice के ऑपोजिट साइड्स का जो सम है वो 7 आए तो वो स्टैंडर्ड dice होती है, और सम अगर 7 नहीं आता है तो वो नॉन स्टैंडर्ड dice होती है। सेकेंड डिफरेंस is कि अगर 1 2 3 4 5 6 ये नंबर्स हैं, सिर्फ ये इन्हीं पे ही वो dice पे बेस्ड क्वेश्चन है तो वो स्टैंडर्ड dice है, या उसके अलावा अगर कोई dice के अंदर या लेटर्स यूज़ कर लिए गए हैं या सिंबल्स यूज़ कर लिए गए हैं या 6 के बाद का कोई नंबर यूज़ कर लिया गया है, मतलब 7 8 कुछ भी, तो वो स्टैंडर्ड dice नहीं होती है, फिर वो नॉन स्टैंडर्ड dice हो जाती है। तो ये थे main two difference of between a standard dice and non standard dice. With example मैंने पिछली वीडियो में इसके पार्ट 1 में बताया है, तो प्लीज़ पहले वो ज़रूर देखिएगा। इतना ये जो मैं रिवीजन करा रही हूँ ये बहुत अच्छे से उन्हीं को समझ में आएगी जिन्होंने पार्ट 1 देखा होगा, ठीक है। और फिर हमने डिस्कस करे थे जो बेस dice होती है उसके तीन रूल हमने डिस्कस करे थे। जो बेस dice है, जो हमारा फर्स्ट जो रूल था वो हमारा फर्स्ट रूल ये था, अगर दो dice के अंदर कोई एक चीज़ कॉमन हो जाती है और बिल्कुल सेम साइड पर हो जाती है, राइट, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो एक कॉमन है और बिल्कुल सेम जगह पर कॉमन है, तो जो बची हुई साइड्स है वो एक दूसरे की क्या हो जाएंगी, ऑपोजिट हो जाएंगी, और एक का ऑपोजिट क्या हो जाएगा सब आपको पता है, पिछले में बताया था आपको। तो 1 में यहाँ नंबर बच गया हमारा 4, ठीक है। ये था हमारा फर्स्ट रूल। हमारा सेकंड रूल था, अगर किन्हीं दो dice के अंदर कोई एक चीज़ कॉमन तो हो बट सेम साइड पर ना हो, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो एक चीज़ कॉमन है बट सेम साइड नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट साइड्स पर कॉमन है ना, इधर 1 यहाँ है, इधर 1 यहाँ है, तो रूल लगता है हमारा क्लॉकवाइज रूल, ठीक है। क्लॉकवाइज चलना कहाँ से है, उस कॉमन वाले नंबर से या कॉमन जो भी आएगा वेरिएबल से। 1 से 5 गया, 5 से 6 गया, 1 से 3 गया और 3 से 2 गया, 1 से 5 गया, 5 से 6 गया, 1 से 2 गया, 2 से 3 गया, मतलब 5 2 6 3 और 1 का यहाँ पर ऑपोजिट 4 आ जाएगा। ये था हमारा rule number 2 of base dice. Rule number 3 था कि अगर किन्हीं दो dice के अंदर क्योंकि दो चीज़ें आपकी कॉमन हो जाती है, दो चीज़ें, अब वो फ़र्क नहीं पड़ता वो सेम साइड पर हो या डिफरेंट साइड पर हो या कोई एक चीज़ सेम साइड पर है या नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दो चीज़ें कॉमन होनी चाहिए बस। तो वो कॉमन चीज़ें तो कट हो गई, जो बच गया वो एक दूसरे के ऑपोजिट हो जाएगा, मतलब यहाँ पर 3 का ऑपोजिट आपको क्या फाइंड हो गया, 2 फाइंड हो गया, ठीक है। ये था हमारा पार्ट 1 बेस dice, पूरा बेस dice के बारे में यहाँ पर अभी मैंने रिवीजन करवा दिया है और एक होमवर्क आपको दिया गया था, ये था आपका होमवर्क, बट इस होमवर्क में एक मिस्टेक रह गई है तो मतलब फाइंड ही नहीं कर पाएंगे आंसर। मैंने यहाँ पर ये नहीं बताया था कि किसके ऑपोजिट आपको फाइंड करना है, तो उसके लिए सॉरी। तो यहाँ पर मैं अपना करेक्ट कर रही हूँ जो मेरा लास्ट वाला वीडियो का जो मैंने क्वेश्चन दिया था। टॉप is 4 करते हैं। अब आप फाइंड करो इसका आंसर, मतलब आपको फाइंड करना है कि 4 का ऑपोजिट क्या होगा। ठीक है, मैं आपके साथ यहाँ पर करती हूँ, और अगर किसी ने पिछला वीडियो देखा है और वो सॉल्व करना चाहता है तो वीडियो पॉज कर सकता है। तो अगर मैं फाइंड करना चाहूँ इन फर्स्ट और पहली और सेकेंड dice से अगर चेक करें तो कुछ कॉमन ही नहीं है, तो फर्स्ट सेकेंड से होगा नहीं। फर्स्ट और अगर थर्ड से करना चाहें तो यस कॉमन है, एक ही चीज़ कॉमन है और डिफरेंट साइड पर है। तो रूल कौन सा लगेगा हमारा, क्लॉकवाइज। तो 5 से 2, 5 से 1, मतलब 2 1 हो गया, 2 से 3 और 1 से 4, मतलब 4 का ऑपोजिट 3, यहाँ पर आंसर बी आएगा। तो मैं ये चीज़ लिखना मेरे क्वेश्चन में भूल गई थी, उसके लिए सॉरी, तो मैंने करेक्ट कर दिया है। ओके, अब बात करते हैं भाई ओपन dice की। आज का मेन जो वीडियो है हमारा उसके ऊपर। ओपन dice मतलब हमारी जो होगी UNFOLDED DICE, क्या कहते हैं उसको, UNFOLDED DICE कहते हैं। ठीक है, जिसके 6 के 6 फेस आपको नजर आ रहे होंगे। अब सामने यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, अब किसी भी तरीके का स्ट्रक्चर हो सकता है, जैसे कि यहाँ पर ऐसा स्ट्रक्चर बना है। ठीक है, अब यहाँ पर A B C D E F find वही करना है भाई, किसका ऑपोजिट क्या है, फाइंड बिल्कुल वही करना होता है। बट अब UNFOLDED DICE में कैसे फाइंड करते हैं, देखो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मैं सच बताऊं तो ये फोल्डेड dice से भी ज़्यादा सिंपल है। ध्यान देना, याद करने का तरीका, इसको आप भूल जाओ क्या लिखा है, ध्यान दो। ए, ठीक है, एक जगह छोड़ी, क्या लिखा है, सी, मतलब ए का ऑपोजिट सी। कितना इजी है, क्लियर हो रहा है। बी, एक जगह छोड़ी, डी, बी का ऑपोजिट डी, और जो इसके एंड्स पे यहाँ पर लगा होगा, राइट लेफ्ट में जो भी लगा होगा वो हमेशा एक दूसरे के ऑपोजिट ही होता है। तो ई का क्या हो गया, एफ। अब ये जो स्ट्रक्चर आपने देखा है ना, ये किसी भी तरीके से हो सकता है, बट रूल सेम लगेगा। जैसे कि आप मेरे सामने देखो, यहाँ पर तीन इमेजेस हैं, image 1, image 2 and image 3, but concept वही है। एक चीज, एक आपको बीच में बॉक्स छोड़ना है और वो एक दूसरे के ऑपोजिट हो जाएंगे। क्लियर हो रही है मेरी बात? ठीक है, अब देखो इसमें अगर फाइंड करना हो तो 1 का क्या होगा भाई, 5 होगा। क्लियर, 1 का क्या होगा, 5 होगा, जैसे कि यहाँ देख रहे हो आपको लिखा है।
3 का क्या होगा, 6 होगा, यस। और जो राइट लेफ्ट में लिखे हैं वो 2 का 4 हो गया। सेम यहाँ पर भी वही हो रहा है, 2 का क्या होगा, 4 होगा, 3 का क्या होगा, 5 होगा, और 1 का क्या होगा, 6 होगा। देखो बिल्कुल सेम वही रूल लगेगा। यहाँ अगर देखें तो 2 का होगा 4, 1 का होगा हमारा 6, और जो हमारा 5 है उसका क्या हो जाएगा, 3। तो सेम है, किसी भी तरीके से हो सकता है, बट कॉन्सेप्ट वही है, आपको किसका ऑपोजिट क्या होगा, ठीक है। ओके, अब ये तीन चीजें पढ़ ली आपने। एक और तरीके से भी हो सकता है, उसमें भी वही कॉन्सेप्ट है, बस थोड़ा अलग तरीके से बना है। जैसे कि आप सामने देखो, अलग तरीके से बना है बट सेम वैसे ही, इसमें कोई लेफ्ट राइट में नहीं है, बट उसी तरीके से करना है। कैसे, 1 बॉक्स छोड़ा 3, मतलब 1 का ऑपोजिट कितना हो गया, 3। 4 बॉक्स छोड़ा क्या हो गया, 6। 4 का ऑपोजिट क्या हो गया, 6। अब बीच में कौन सा नंबर बच गया, 2 बच गया, और कौन सा नंबर बच गया, 5। तो 2 का ऑपोजिट क्या हो गया, 5। क्लियर हो रहा है? ये रूल्स हैं, जैसे आपने बेस dice के रूल पढ़े थे, ओपन dice मतलब UNFOLDED DICE का ये कॉन्सेप्ट है कि किसका ऑपोजिट कैसे फाइंड करते हैं। अब इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा उसी पे बात करेंगे, बट पहले ये बेसिक क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बहुत ही बेसिक है, बहुत ही सिंपल है, एक बॉक्स छोड़ के उसका ऑपोजिट हो जाता है। इस तरीके से आप याद रख सकते हो। यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना। ये वाला क्वेश्चन मैंने बहुत बार ssc रेलवे के एग्जाम में देखा है, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ। 1 बॉक्स छोड़ के 3, इस बीच वाले नंबर को आप छोड़ सकते हो अभी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना, मतलब बीच वाला बीच वाले के ही ऑपोजिट आएगा। पहले यहाँ देख लो, 4 का ऑपोजिट 6, और ये जो बीच में बच गए वो एक दूसरे के क्या हो जाते हैं, ऑपोजिट हो जाते हैं। अब बात करते हैं भाई इन पे क्वेश्चन कैसे आता है। बहुत ही ईजी है, ध्यान देना, ठीक है। एक क्वेश्चन अच्छे से समझो। बोलता है the figure given on the left hand side, इसकी बात कर रहा है, in each of the following questions is folded to form a box। क्या कर दिया, लेफ्ट हैंड साइड में जो मुझे UNFOLDED DICE दी है उसको फोल्डेड dice में कन्वर्ट करके दिया हुआ है। Choose from the alternatives A, B, C, D the boxes that it's similar to the box formed। इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनो। क्वेश्चन ये है कि अगर इस UNFOLDED DICE को मैं फोल्ड कर दूं तो कैसा होगा वो फोल्ड करके। अब पहले तो आपको वही रूल पता होना चाहिए जो अभी हमने पढ़ा, इस UNFOLDED DICE को में किस चीज़ का क्या ऑपोजिट है वो आपको आना चाहिए। तो क्लियर करते हैं, 2 का ऑपोजिट क्या होगा भाई, 4 होगा।
2 का ऑपोजिट क्या होगा? 4 होगा। 1 का ऑपोजिट क्या होगा? 6 होगा। 1 का ऑपोजिट क्या होगा? 6 होगा। 5 का ऑपोजिट क्या होगा? 3 होगा। ये होना चाहिए। तो अगर आप फोल्ड करते हो तो फेस कितने दिखते हैं? 3। तो उन 3 फेस में 2 और 4 में कोई एक नंबर होना चाहिए, 1 और 6 में से कोई एक नंबर होना चाहिए, 5 और 3 में कोई एक नंबर होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि जब 3 फेस दिख रहे हैं तो उसके ऑपोजिट वो नंबर होगा ना, तो वो उनके साइडों में नहीं दिख सकता। क्लियर हो रहा है? आप देखो, चेक करते हैं एक बार। बात करते हैं इस ऑप्शन नंबर ए की। ध्यान देना, 1 दे रहे हैं, मतलब 1 का ऑपोजिट 6 होना चाहिए, मतलब जो मुझे इसका फेस दिखाई नहीं दे रहा वहां कहीं 1 के ऑपोजिट मतलब सामने 6 होगा, जो कि इनके साइडों में नहीं दिया। यहां तक ठीक हो रहा है। 3 दे दिया गया और 3 का ऑपोजिट है क्या? 5, मतलब 3 के कहीं सामने जो मुझे फेस दिखाई नहीं दे रहा वहां 5 होगा, बट ये यहां दे रहा है। समझ आ रही है बात? तो ये वाली UNFOLDED DICE कभी भी फोल्ड होके ए ऑप्शन तो नहीं बन पाएगी। क्लियर हो रहा है? देखो कितना सिंपल है, बस वो आपको वो कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए था जो अभी मैंने बताया था, बाकी कुछ नहीं है। चेक करते हैं option number B. Option number B को अगर हम चेक करें तो 2 दिखाई दे रहा है, तो 2 का ऑपोजिट 4, तो 4 इसके साइड में दे दिया जो कि बिल्कुल नहीं हो सकता, इसके सामने होना चाहिए, मतलब जो फेस हमें दिखाई नहीं दे रहा वो होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बी भी हमारा गलत हो गया। अगर मैं बात करूं मेरे ऑप्शन नंबर सी की, तो 1 है, 1 का ऑपोजिट होना चाहिए 6, नहीं दे रहा कहीं साइड में, तो इसके सामने कहीं ना कहीं होगा। और दे रहा है 3, 3 का ऑपोजिट 5, मतलब यहाँ नहीं दे रहा है, यहाँ 4 1 3 में 5 नहीं है, और 4 का ऑपोजिट होना चाहिए 2। समझ आ रहा है? मतलब जिसका ऑपोजिट जो होना चाहिए उसमें से कोई एक देना चाहिए। 3 और 5 में 3 दे दिया, 5 नहीं दिखना चाहिए, 1 6 में 1 दे दिया, 4 और 2 में 4 दे दिया। तो यस, यहाँ पर जो आंसर है सी है। बट फिर भी हम एक बार डी ऑप्शन को चेक कर लेते हैं कि वो क्यों गलत हुआ। तो 1 का ऑपोजिट 6 होना चाहिए और उसके साइड में दे रखा है, इसीलिए जो ऑप्शन नंबर डी है वो भी क्या हो जाएगा? गलत। क्लियर हुआ? इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं UNFOLDED DICE के, कि अनफोल्ड को फोल्ड कर दिया जाए, 3 फेस ही दिखने लग जाएं तो कैसा दिखेगा। क्लियर? ओके। ओपन dice के हमने 4 तरीके की इमेज अभी आपको मैंने बताई। फर्स्ट जो कि तीनों ये बिल्कुल सेम है, और इमेज नंबर 4, ठीक है। एक और टाइप की होती है, थोड़ी सी अलग होती है, ध्यान देना, मुश्किल नहीं होती है, एक बार ध्यान से समझना। इस तरीके का अगर आपके पास क्वेश्चन आए तो कैसे सॉल्व करते हैं? रूल वही है यहाँ पर भी थोड़ा सा। वो रूल क्या है कि ये 2 वेट, अब वो रूल कौन सा है, 2, और 2 में एक बॉक्स छोड़ा और 1, 2 का ऑपोजिट 1, राइट, वही सेम लग रहा है बट एक चीज फर्क है एक चीज का, वो मैं बताऊंगी। 4 का ऑपोजिट क्या है, 3, 4 का ऑपोजिट क्या है, 3। बट अब यहाँ 5, समझ आ रही है, 5। अब बच्चे अगर मैं देखूं यहाँ पे राइट लेफ्ट में 4 चीजें हैं, वो ये अब 5 जो है वो रह गया, सॉरी यहाँ पर ना 5 है, ठीक है, तो यहाँ पे 5 आपका रह गया, तो ये 5 का जो ऑपोजिट है ना वो क्या होगा वो समझना, सीधा याद करवा रही हूँ आपको, ध्यान देना। तो ये 5 का ऑपोजिट क्या होगा, कैसे याद रखना है, देखो याद क्यों करवा रही हूँ क्योंकि आपको ना सब्जेक्टिव नहीं है, रीजन नहीं लिखने हैं क्यों हो रहा है क्यों नहीं, सीधा याद करो, क्वेश्चन सॉल्व करने से मतलब है ना, नंबर आने से मतलब है ना, आपको पीएचडी नहीं करनी है, ठीक है। तो अब 5 का ऑपोजिट क्या होगा, याद रखने का तरीका ध्यान दीजिएगा प्लीज, बहुत ही ज्यादा सिंपल बट थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो 5 का ऑपोजिट करना क्या है, नीचे से स्टार्ट करना है, ये जो आपका नीचे जो भी आपका वेरिएबल लगा होगा, ठीक है, और इधर से आपको क्लॉकवाइज मूव करना है। कहाँ मूव करना है, एक सेकेंड, क्या मूव करना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करना है। और जब आप यहाँ लिख रहे हो तो आप जैसे यहाँ नीचे से स्टार्ट किया, यहाँ ऊपर से लिखना स्टार्ट करोगे और आप भी किस डायरेक्शन में जाओगे, क्लॉकवाइज। याद रख लो, जब आप उस इमेज में चेक कर रहे हो, इस पर क्वेश्चन कराऊंगी अभी, फिर समझ में नहीं आएगा, तो पहले बेसिक समझ लीजिए आप लोग, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको उस इमेज के एंड, जो नीचे वाला एंड है, बॉटम एंड है, वहां पर जो भी लिखा है वहां से स्टार्ट करना है लिखना। जब आप स्टार्ट कर रहे हो कि 5 का ऑपोजिट क्या है, यहाँ से स्टार्ट करना है ऊपर से, और क्लॉकवाइज जाना है और क्लॉकवाइज यहाँ लिखना है। तो सबसे पहले इक्वल, क्लॉकवाइज जाएंगे, इधर से क्लॉकवाइज जाएंगे स्टार, फिर इधर से क्लॉकवाइज गए एट the rate, इधर क्लॉकवाइज यहाँ लिखेंगे, और फिर हमारा आया हैश। ये पूरा किसका ऑपोजिट है, 5 का। अब आप ऐसे मत कर दीजिएगा 5 में 6 बचा, भाई ये वो वाला टाइप के क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, डिफरेंट है। तो यहाँ पर आ गया भाई 5 का, ये पूरा का पूरा 5 का ही ऑपोजिट है। अब आप बोलोगे ऐसे कैसे क्वेश्चन आएगा पेपर में, ये 5 का ऑपोजिट कैसे क्वेश्चन होगा, तो बिल्कुल विद एग्जाम्पल समझाऊंगी, बस ये कॉन्सेप्ट, ये वाला पॉइंट याद हो गया, ओके। अब देखो आपके सामने क्वेश्चन, अब देखना क्लियर हो जाएगा। The figure given on the left hand, मतलब यही वाली जो आपको अनफोल्डेड दे रखी है, वेट, अनफोल्डेड, ठीक है, और ये आपको करके दे रखी है फोल्डेड।
In each of the following questions is folded to form a box, वही same cheese. Choose from the alternatives 1, 2, 3 and 4 the boxes that it's similar to the box form. Question is same but the figure is different. ये जो फिगर है वो डिफरेंट है और इसका रूल आना बहुत ज़रूरी है। अब देखो, ध्यान देना बहुत अच्छे से, किसके ऑपोजिट क्या है फाइंड करते हैं। आप कंफ्यूज ना हो उसके लिए मैं यहाँ कुछ नंबर्स लिख देती हूँ। ये जो ब्लैंक वाला है इसको मैं नाम दे रही हूँ 1, दूसरा blank 1 blank, 2 blank, 3 blank और डॉट है, ठीक है यहाँ पर, और इसको हम नाम दे देते हैं 6 ब्लैंक। कुछ भी आपको कंफ्यूज नहीं हो बस इसीलिए। और ये तो ये शेडेड पार्ट है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। देखो क्वेश्चन में भी शेडेड पार्ट ही है, ठीक है। और अगर आपको शेडेड पार्ट को कुछ नाम देना है समझने के लिए तो A, C, M और O। एक सेकेंड, मैं कलर थोड़ा चेंज कर देती हूँ इसके लिए, समझ नहीं आ रहा है इसमें, वेट। A, C, M और N, ठीक है, ओके। अब किसका ऑपोजिट क्या है वो कर रहे हैं, ये ध्यान दो। अब 1 ब्लैंक, ब्लैंक है, ठीक है, क्वेश्चन में ब्लैंक ही होगा बट वो कंफ्यूज हो जाएंगे इसलिए 1 ब्लैंक का ऑपोजिट क्या है 2 ब्लैंक, 3 ब्लैंक का ऑपोजिट है डॉट, डॉट एक बॉक्स में, ठीक है। और जो 6B है मतलब जो ब्लैंक है उसका ऑपोजिट हमें बनाना है, जो समझाया बिल्कुल वैसा ही करेंगे, बिल्कुल वैसा ही। स्टार्ट यहाँ से, नीचे से यहाँ स्टार्ट, क्लॉकवाइज जाएंगे और इधर से क्लॉकवाइज जाएंगे। तो अगर आप जो लेटर्स मैंने लिखे हैं एक बार इजी करने के लिए लिखना चाहें तो ए है, फिर क्लॉकवाइज यहाँ लिखेंगे सी, फिर आएगा एम और फिर आएगा एन। बट अगर एक्चुअल क्वेश्चन जो हमें सॉल्व करना है उसके लिए हमें वही करना पड़ेगा जैसा दिया है, ये जस्ट समझाने के लिए था। नीचे से स्टार्ट करेंगे यहाँ जो कि शेडेड है पूरा, तो इसको शेडेड कर देते हैं। फिर राइट हैंड साइड में गए जो कि ब्लैंक है, जिस पे सी लिखा है वो पूरा ब्लैंक है। फिर एम भी शेडेड है तो इसको भी शेडेड कर देते हैं। फिर हमारा एन भी शेडेड है तो इसको भी शेडेड कर देते हैं। तो ये पूरा का पूरा 6 ब्लैंक, मतलब एक तरीके से ये ब्लैंक का ही पूरे ब्लैंक का ऑपोजिट है, इसका भी ब्लैंक मतलब है, इसका भी ब्लैंक मतलब है, समझाने के लिए लिखा था बस, ठीक है। चलो अब करते हैं भाई। अब अगर मैं अपने ऑप्शन नंबर जो 1 है उसको देखूं, मेरे ऑप्शन नंबर अगर मैं 1 को देखूं तो इस टाइप की एक ही शेडेड वाले की तो कुछ है ही नहीं, आप समझ रहे हो। या तो 4 ब्लैंक है मेरे पास, या एक डॉट है, या इस तरीके से 3 शेड करके एक साइड ब्लैंक है, बट एक साइड शेड करके ऐसा कोई क्वेश्चन, ऐसा कोई ऑपोजिट मेरे को नहीं मिल रहा है। तो मेरा फर्स्ट ऑप्शन हो गया रॉन्ग। सेकेंड ऑप्शन चेक कर सकते हैं। अब सुनो, टोटल नंबर ऑफ ब्लैंक्स कितने हैं, 4, कंफ्यूज मत होना।
पहले देखो ये वाला पार्ट, तीन साइड शेडेड एक साथ और ये, ठीक है। इसको देखें तो इसकी साइड ब्लैंक, तो इसकी साइड हमें ब्लैंक मिल गई, ठीक है, यहाँ पर बना रही हूँ, इसकी साइड मिल गई हमको ब्लैंक, मतलब हमारा एक ब्लैंक चला गया। डॉट, डॉट का भी क्या है, ब्लैंक, मान लो इसके सामने भी मुझे ब्लैंक मिल गया। अब मेरे पास दो ब्लैंक बचे और जो सामने ब्लैंक है उसके पीछे भी ब्लैंक होना चाहिए, तो यस मेरे पास एक ब्लैंक है, तो यहाँ मेरे पास जो आंसर आ रहा है वो 2, बट अगर मैं ऑप्शंस देखूं तो 2 आ रहे हैं, तो अब 2 तो आ रहा है, मतलब या तो 2 के साथ 3 होगा या 2 के साथ 4 होगा, चेक करना पड़ेगा। और अगर मैं अपने पहले अगर फोर्थ ऑप्शन को देख लूँ तो पूरा गलत हो गया, पूरा शेडेड तो मेरे पास कोई बॉक्स है ही नहीं मेरे वाले जो मुझे अनफोल्डेड पार्ट दिया है, तो फोर्थ मेरा गलत हो गया। थर्ड आप चेक करना चाहें तो बिल्कुल हम चेक करेंगे। मान लेते हैं कि ये वाला जो पार्ट है इसके पीछे हमारा ये वाला मिल गया हमको, तीन साइड शेड और एक ब्लैंक, ठीक है। इसकी साइड मान लो हमको मिल गया डॉट और इसकी साइड मिल गया ब्लैंक। टोटल ब्लैंक कितने थे, 1 2 3 और 4, ठीक है, यस, तो 2 एंड 3, तो हमारा आंसर जो आएगा वो आएगा बी, ठीक है, समझ आ गया, बहुत ही इजी। ये आपका होमवर्क है, आपको फाइंड करना है, ठीक है, ये वाले, ये आपका अनफोल्डेड, ये आपके फोल्डेड, तो इसमें से क्या आंसर आएगा वो आप मुझे बताइएगा, मैं चेक करूँगी कमेंट्स में, अगर आप कमेंट कर देते हो, वरना हम नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर और इसको डिस्कस करूँगी। Okay guys, thank you for today's video. Like ज़रूर करें अगर पसंद आया, समझ में आया, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और उसके साथ एक बेल का बटन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मेरा आएगा या हमारे चैनल पे इंग्लिश कोई भी नया वीडियो आता है, English, maths, GS, current affairs, तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाता है ताकि आपका कोई भी वीडियो मिस ही ना हो, ठीक है। Okay, thank you, next video में मिलते हैं।